हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पर विनय मेडिकल EDUCATION पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Blood क्या होता है, Blood, Blood की क्या डेफिनेशन होती है, क्या Blood के फंक्शंस होते हैं, WBC, RBC और प्लेटलेट्स का फंक्शन क्या होता है हमारी बॉडीज़ के अंदर, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में इंग्लिश टू हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में देखेंगे। तो आज की हमारी वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग हो गई, बाकी आज हम Blood से पूरा जो Blood का टॉपिक हो आज इस वीडियो में पूरा डील करेंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तो आइए चलो अब हम देखते हैं। तो Blood में हमारे पास है सबसे पहले Blood की डेफिनेशन, यानी कि रक्त की परिभाषा। Blood is a fluid connective tissue that consist of plasma, blood cells and platelets. It circulatory throughout our body, delivering oxygen and nutrients to various cells and tissues. It make up 8% of our body weight. क्या बोल रहे हैं? Blood क्या होता है? Blood हमारी बॉडी में फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं और इनमें क्या-क्या पाया जाता है तो प्लाज्मा, ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स पाए जाते हैं। और Blood क्या रहता है, ये Blood जो Blood होता है ये हमारी जो बॉडी होती है उसमें कंटिन्यूसली सर्कुलेट करता रहता है और हमारी बॉडी में ऑक्सीजन को पहुंचाना और न्यूट्रिएंट्स को पहुंचाना टिश्यू तक का जो काम करता है वो हमारी बॉडी में Blood करता है। और अगर इस हमारा Blood की में अगर हमारे बॉडी वेट के देखें तो 8% जो बॉडी वेट हमारा होता है वो हमारी बॉडी में Blood का ही होता है। इसको हम हिंदी में भी देख लेते हैं। रक्त एक तरल संयोजन ऊतक है जिसमें प्लाज्मा, रक्त कोशिकाएं और प्लेटलेट्स होते हैं। यह हमारे पूरे शरीर में घूमता हुआ विभिन्न कोशिकाओं में उत्कृष्ट है, ऑक्सीजन और पोषक तत्व पहुंचाता है। यह हमारे शरीर में वजन का 8% बनाता है। वही है, हम Blood हमारे जो शरीर बॉडी होती है उसके कोने-कोने तक जाता है और जो हमारे जो टिश्यूज होते हैं उन तक न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन को पहुंचाने का काम करता है। तो ये हमारी Blood की डेफिनेशन हो गई। नेक्स्ट चीज़ जो हमारे पास है वो है कंपोनेंट्स of Blood, यानी कि रक्त में क्या-क्या पाया जाता है। हमारी जो Blood होता है Blood के अंदर को क्या-क्या चीज़ें पाई जाती है। तो ये हम, हम एक डायग्राम के थ्रू देखते हैं कि जो हमारा जब टेस्ट ट्यूब में एक हमने Blood लेके देखा तो हमारे जो Blood में होता है तो वो मतलब कि 55% जो हमारा होता है वो प्लाज्मा रहता है और 45% रहता है जो हमारे जिसमें हमारे ब्लड सेल्स आते हैं। जिस तरीके से आप ये फोटो में देख सकते हो कि जो ये येलो वाला हिस्सा है ये 55% है जो हमारा प्लाज्मा है। और अगर हम प्लाज्मा के अंदर देखें कि प्लाज्मा के अंदर क्या-क्या आते हैं तो वो आता है water, ions, proteins, nutrition, wastage and gases. ये हमारे प्लाज्मा का अंदर, मतलब अगर हमारा जो Blood है उसमें ज़्यादातर अमाउंट में क्या है तो वो हमारा होता है प्लाज्मा। अगर 1% देखे जाएँ तो उसमें आ जाती है हमारे प्लेटलेट्स और WBC।
इनको हम अभी आगे अच्छे से डील करेंगे। और जो 44% जो आ जाता है वो हो जाता है हमारे RBC, यानी कि रेड ब्लड सेल्स। तो ये अगर हमारे जो पूरे ब्लड में देखे जाए तो अगर हम 100% ब्लड को देखें तो उनमें ये कुछ कहते, हमारे 100% ब्लड में इतने इतने अमाउंट में ये सारी चीज़ें होती है, कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड्स। फिर इसके बाद है types of blood सेल्स, यानी कि रक्त कोशिकाओं में प्रकार, हमारी बॉडी में कितने तरीके के ब्लड सेल्स होते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है RBC, जिसे हम हिंदी में लाल रक्त कोशिका भी बोलते हैं, और इसका सेकेंड नेम होता है वो होता है erythrocyte. A type of blood cell that is made up of bone marrow and found in the blood red blood cells containing protein is called hemoglobin. ये क्या बोल रहे हैं कि जो ये हमारे RBC रहती है ये एक तरीके की ब्लड सेल रहती है और ये बनती काय में है, तो जो हमारे बोन मैरो में ये बनती है। और इसके अंदर मतलब इसके अंदर क्या कंटेंट रहता है तो वो रहता है हमारा हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन हमारे किस काम में आता है, तो हीमोग्लोबिन हमारे आयरन के इसमें काम में आता है। Diameter of RBC 7.5 micrometer and thickness about 2 micrometer. अगर हम डायमीटर की बात करें, अगर एक, एक RBC के डायमीटर की बात करें तो 7.5 माइक्रोमीटर इसका डायमीटर रहेगा, और अगर थिकनेस यानी कि इसकी जो थिकनेस की बात करें तो 2 माइक्रोमीटर इसकी थिकनेस होती है। इसके आगे फिर देखें तो नॉर्मल रेंज ऑफ RBC 4.5 टू 5.5 मिलियंस, सामान्य सीमा 4.5 टू 5 मिलियन। मतलब कि अगर हमारी बॉडी में एक एवरेज देखें कि RBC की कितनी RBC हमारी बॉडी में होती है तो वो 4.5 टू 5.5 मिलियंस। अगर हम इसकी बात करें तो यानी कि हमारे एक मिलियन में 10 लाख हो जाते हैं। उस हिसाब से अगर हम देखें तो हमारी बॉडीज में 50 लाख यानी 50 लाख के अराउंड हमारे बॉडीज में RBC होती है, क्योंकि ये मोस्ट अबंडेंट होती है। Life cycle of RBC 110 to 120 days. और अगर हम लाइफ साइकिल की बात करें तो 110 से 120 दिन की इनकी लाइफ साइकिल होती है RBC का जीवन चक्र। Formation of RBC is called erythropoiesis. RBC के निर्माण को इरिथ्रोपोइसिस कहलाता है। अगर हम RBC के फॉर्मेशन की बात करें, अगर जो मतलब RBC जिस फॉर्मेशन में बनती है तो उसको हम बोलते हैं इरिथ्रोपोइसिस। इरिथ्रोपोइसिस क्योंकि इसका नाम जो होता है वो रहता है इरिथ्रोसाइट्स, उसके नाम से ही ये होता है इरिथ्रोपोइसिस। जो इसके फॉर्मेशन जब यह बनती है उसको हम बोलते हैं इरिथ्रोपोइसिस।
फिर जो सेकंड है हमारी, वो हमारी WBC। WBC यानी कि वाइट ब्लड सेल, जिसे हम दूसरे नाम से क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं हम ल्यूकोसाइट। अब जो हमारी WBC आती है, WBC क्या रहती है, तो ये हमारी बॉडी में फाइट टू इन्फेक्शन, यानी कि हमारी बॉडी में किसी तरीके का इन्फेक्शन आता है उससे फाइट करती है। तो इसमें कुछ कुछ पार्ट्स होते हैं, ये WBC में 4 से 5 तरीके की डब-, हमारी WBC आएगी, जिस तरीके से आप ये फोटो में देख सकते हो। तो सबसे पहले हम देखें, a type of blood cell that is a made up of bone marrow. WBC is a part of body immune system, they help body fight infection. बोलना चाह रहा है कि जो हमारे ये WBC है, ये एक ये भी एक तरीके के ब्लड सेल्स होते हैं और ये भी काय में बनते हैं, तो ये भी बोन मेरो के अंदर ही बनते हैं, जहाँ से RBC बनती है वहीं पर ही WBC भी बनते हैं। और WBC एक पार्ट होता है इम्यून सिस्टम का। इम्यून सिस्टम का पार्ट इसलिए बोलते हैं क्योंकि जो WBC होती है इसमें ल्यूकोसाइट भी होते हैं, और इम्यूनिटी हमारी बॉडी में क्या करती है, वो भी फाइट, फाइट अगेंस्ट बैक्टीरिया करती है, और जो WBC रहते हैं वो भी फाइट अगेंस्ट बैक्टीरिया करते हैं। There is the help in fight infection. Hindi में देखें, एक प्रकार की रक्त कोशिकाएं है जो अस्थि मज्जा में बनती है। WBC शरीर के प्रत्येक प्रणाली का हिस्सा है, वे शरीर को संक्रमित लड़ने में मदद करती है। Life cycle of WBC 12 to 20 days. WBC का जीवन चक्र, अगर हमने RBC का देखा था तो RBC का क्या आया था 110 टू 120, और जो WBC होती है उसका जो लाइफ साइकिल होता है वो 12 से 20 डेज का होता है। जैसे ये इनकी एक उम्र होती है, एज होती है। Formation of WBC is called leukopoiesis. WBC के निर्माण को ल्यूकोपोइसिस कहा जाता है। अब ल्यूकोपोइसिस हम नाम से अगर हमें याद रखना है कि WBC का फॉर्मेशन क्या है, तो जो हमारे WBC का नॉर्मली जो नेम है ल्यूकोसाइट, उसी से ल्यूकोसाइट की जगह हम बोल देंगे ल्यूकोपोइसिस। जैसे रेड ब्लड सेल में क्या आ गया था हमारा इरिथ्रोसाइट का हमारा गया इरिथ्रोपोइसिस, उसी तरह ल्यूकोसाइट का हो जाएगा हमारा ल्यूकोपोइसिस। फिर हमारे types of WBC, इसके प्रकार, यानी कि अभी हम WBC को दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। फ-, पहले तो हमारी जो 5 WBC आ जाती हैं मोनोसाइट्स वगैरह, पर पहले क्या हम WBC को दो चीज़ों में डिवाइडेड करते हैं। फर्स्ट है ग्रेनुलोसाइट और सेकंड होता है एग्रेनुलोसाइट। अब ये ग्रेनुलोसाइट्स क्या होते हैं, किस तरीके से इनको डिवाइड करा है WBC को, वो हम देखते हैं। तो WBC white blood cell, तो ये जो हमारे जो तीन है ईसोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल, ये होते हैं ग्रेनुलोसाइट। अब ग्रेनुलोसाइट क्यों होते हैं? This is also types of WBC cell which has small granule in cytoplasm, so it is called granulous. ये ये भी WBC कोशिकाओं के प्रकार है जिनमें एक साइक्लोप्लाज्म के छोटे-छोटे दाने होते हैं, इसीलिए इसे ग्रेनुलोसाइट कहा जाता है। नॉर्मली हमने हिंदी में पढ़ा, हमें समझ में आ गया कि इसमें क्या रहते हैं, ये जो WBC के ही types होते हैं। और इनमें क्या होता है, तो इनमें छोटे-छोटे दाने जैसे ग्रेनुलोस होते हैं, जिस तरीके से आप ये तीनों में देख सकते हो, इसोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल। और जो हमारे ल्यूकोसाइट रहते हैं उनमें ये सारी चीज़ें नहीं होती है, तो इनको हम बोलते हैं ग्रेनुलोसाइट। जो ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं इनको ही बोलते हैं ग्रेन्यूल्स। इन्हें तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड किया है। तो अब पहले हम पहले ग्रेनुलोसाइट पढ़ लेते हैं, फिर हम पढ़ते हैं ए ग्रेनुलोसाइट। ग्ले-, हमें समझ में आ गया कि ग्रेनुलोसाइट में क्या होता है, तो ये RBC के प्रकार होते हैं और इनमें छोटे-छोटे ग्रेनुल्स होते हैं, जिस तरीके से डॉट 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 ये तीनों में आप देख सकते हो, एसोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल्स में। अब हम इन्हें एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है neutrophils. Neutrophils are the types of white blood cell. More especially, there is a form of most abundant types of granulocytes and make up 40 to 70% of all W, uh, white blood cells in human. Hindi में देख लेते हैं। न्यूट्रोफिल एक प्रकार का श्वेत रक्त कोशिका है जिसपे अधिक विशेष रूप से वे सबसे प्रचुर प्रकार में ग्रेनुलोसाइट बनाता है और मानव में सभी श्रव्य एक कोशिकाओं में 40 टू सेवेंटी परसेंट, अ, सेवेंटी परसेंटेज बनाते हैं। न्यूट्रोफिल्स की बात करें तो न्यूट्रोफिल्स क्या होता है, WBC में मोस्ट अबंडेंट, अबंडेंट मतलब प्रचुर, मतलब कि ज़्यादा मात्रा में होता है। अब न्यूट्रोफिल ज़्यादा मात्रा में क्यों होता है कि जो न्यूट्रोफिल होती है ये कोई एक स्पेसिफिक नहीं होता। स्पेसिफिक का मतलब क्या होता है कि जैसे कोई एक स्पेसिफिक, अ, बैक्टीरिया हमारी बॉडी में एंटर करता है तो जो WBC होती है उसमें क्या रहता है, स्पेसिफिक ब्लड सेल्स बनी हुई रहती है। बाकी जो न्यूट्रोफिल्स रहती है ये क्या रहती है, स्पेसिफिक नहीं होती। इनका काम क्या रहता है, हमारी बॉडी में कोई सा बैक्टीरिया आया उससे जाके डायरेक्ट भिड़ जाना, इनका कोई स्पेसिफिक वो नहीं रहता। इसीलिए हमारी बॉडी में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली होती है। WBC के अगर पार्ट्स के अंदर देखा जाए तो न्यूट्रोफिल सबसे ज़्यादा होती है। Diameter of neutrophil 12 to 25 micrometer, और अगर इसके ड्रा-, डायमीटर की बात करें न्यूट्रोफिल्स की तो 12 टू 25 माइक्रोमीटर इसका डायमीटर होता है। Neutrophil produce in the bone marrow in 14 days come in the blood circulation and it is destroyed within the 24 hours. Hindi में देखते हैं, अस्थित मज्जा को 14 दिन में बनने वाला न्यूट्रोफिल रक्त संचार आता है और 24 घंटे के अंदर ये नष्ट हो जाता है। इसका मतलब ये है कि जो न्यूट्रोफिल है ये प्रोड्यूस होता है हमारी बोन मेरो से। हमने पहले ही देख लिया जो RBC, WBC, platelet, ये सारी चीज़ें हमारी बोन मेरो में से ही फॉर्मेशन इनका होता है।
अब ये क्या कहना चाह रहा है कि जो प्रोड्यूस होती है बोन मेरो से, यानी अगर जो न्यूट्रोफिल बोन मेरो में कितने दिन में बनती है तो चौदह दिन, यानी कि फोर्टीन डेज में ये बनती है और फोर्टीन डेज के बाद ये हमारी बॉडीज में आती है, come in the blood circulation और destroy within the twenty four hours, यानी कि चौदह दिन में ये बन के आई और चौबीस घंटे में यानी एक दिन के अंदर में ये फिर से ये डेड हो गई, यानी ये मर गई। क्योंकि इनका काम यही रहता है कि हमारी बॉडी में कोई सा भी छोटा सा इन्फेक्शन हो उससे सबसे पहले इनका काम लड़ने का होता है। तो ये हो गए हमारे न्यूट्रोफिल्स। सेकेंड जो हमारी आती है वो आती है हमारे eosinophils. Eosinophils, it is the part of WBC that involve kill parasites, cancer cell and involve in allergic response. Hindi में देखते हैं, यह WBC का एक हिस्सा है जो परजीवी कैंसर कोशिकाओं को मारता है और एलर्जी प्रतिक्रियाओं में शामिल होता है। अब इसोफिल जो होते हैं ये होते हैं हमारे स्पेसिफिक WBC। स्पेसिफिक WBC क्या मतलब इनको की कैटेगरी में डिवाइडेड होते हैं कि ये अगर इन्फेक्शन आया तो इसको तुम मारना, ये इन्फेक्शन आया तो इसको तुम किल कर देना। न्यूट्रोफिल्स में क्या होता है, न्यूट्रोफिल्स में ऐसे स्पेसिफिक होती नहीं है तो वो किसी से भी जाके लड़ने लग जाती है। पर इसोफिल का क्या क्या रहता है तो हमारी बॉडी में जो पैरासाइट आता है, पैरासाइट्स का अटैक या कैंसर सेल और एलर्जिक रिस्पॉन्स, इन तीनों कंडीशन में जो इसोफिल्स रहेगी ये इंक्रीज होगी और ये उनको किल करेगी। Diameter of eosinophil 12 to 17 micrometer. Eosinophil की डायमीटर की बात करें तो 12 टू 17 सेंटीमीटर इसका डायमीटर होता है। It is developed in bone marrow 3 to 4 days after enter in blood circulation and destroy 8 hour. यह अस्थि मज्जा के अंदर प्रचुरित होती है और तीन से चार दिन के बाद विशेषित होता है और आठ घंटे के अंदर नष्ट हो जाती है। वही बोलना चाह रहा है कि ये क्या होती है ईजोफिल, तो ये डेवलप्ड होती है, ये भी हमारे बोन मेरो में ही डेवलप्ड हो रही है। कितने दिन में डेवलप्ड होती है तो तीन से चार दिन, यानी कि थ्री टू फोर डेज के अंदर ये डेवलप्ड होती है। उसके बाद हमारे ब्लड सर्कुलेशन में आती है और विद इन द एट आवर्स यानी आठ घंटे के अंदर ये डाई हो जाती है। न्यूट्रोफिल्स हमारे एक दिन के लिए रहती है और ये हमारी होती है आठ घंटे के अंदर डाई हो जाती है। फिर उसके बाद हम देखें तो हमारे पास आती है जो थर्ड आती है ग्रेनुलोसाइट की WBC में, वो आती है हमारी बेसोफिल। बेसोफिल क्या है? Basophil is the part of WBC and involved in allergic response. ये भी क्या है, हमारी एक स्पेसिफिक होती है। हिंदी में देखो तो बेसोफिल WBC एक हिस्सा है जो एक एलर्जिक प्रक्रिया में शामिल होता है। अब जैसे न्यूट्रोफिल हमारी थी जो हर एक इन्फेक्शन से लड़ जाती थी, इसोफिल आई थी जो कैंसर सेल, पैरासाइट और एलर्जिक रिस्पॉन्स से होती है। अब जो हमारी बेसोफिल्स होती है ये सिर्फ एलर्जिक रिस्पॉन्स में ही वर्क करती है।
Basophil developed in bone marrow 7 days and it is come in the blood circulation and destroy 60 to 17 hours. अस्थि मज्जा में बेसोफिल 7 दिनों में विकसित होती है और जब तक रक्त संचारित है यह 60 से 70 घंटों के अंदर नष्ट हो जाती है। अब जो बेसोफिल होती है ये भी ब्लड सर बोन मेरो में ही बनती है और कितने दिन में बनती है तो 7 दिन के अंदर ये बनती है और फिर उसके बाद हमारे ब्लड सर्कुलेशन में आती है और 60 से 70 घंटे के अंदर ये भी मर जाती है। इनका भी काम वही रहता है, एलर्जिक रिस्पॉन्स को करना। When in the present in tissue is called mast cell. यह जब यह उत्तेक में मौजूद होता है तो इसे हम मास्ट सेल कहा जाता है। ये जब प्रेजेंट होता है टिश्यू में तो इसको क्या बोलते हैं, किस नाम से बोलते हैं, तो वो बोलते हैं इसको मास्ट सेल। अब उसके बाद आती है हमारे WBC में जो हमारा सेकंड होता है वो होता है हमारा ए ग्रेनुलोसाइट। ग्रेनुलोसाइट में नॉर्मली हमने क्या देखा था कि उनमें छोटे-छोटे डॉट्स होते हैं, जो हमारे जो सेल्स होते हैं उनके अंदर छोटे-छोटे डॉट्स होते हैं जिनको हम ग्रेन्यूल्स बोलते हैं। ए ग्रेनुलोसाइट में नॉर्मली हम यही समझते हैं, in cytoplasm of granulocyte does not have any granule, so it is called granulocyte cell. Hindi में देखें, ग्रेनुलोसाइट इज अ साइटोप्लाज्म में कोई कण नहीं होता है, इसीलिए इसे ग्रेनुलोसाइट कोशिका कहा जाता है। ग्रेनुलोसाइट में क्या था, छोटे-छोटे डॉट थे और इसमें डॉट्स नहीं होते और उन डॉट्स को हम क्या बोलते हैं, ग्रेन्यूल्स। इसमें मेन ये सिर्फ छोटा सा डिफरेंस होता है, तो हम इसे इजी लैंग्वेज में देख लेते हैं। फिर उसके बाद आता है कि हम इन दोनों को एक एक करके अच्छे से डील करते हैं। जो हमारे बच्चे हैं लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। लिम्फोसाइट क्या है? Lymphocyte is a part of WBC and it's the help fight virus and makes antibody. Lymphocytes क्या होते हैं, तो ये भी पार्ट होते हैं WBC का और ये हेल्प काय में करते हैं, फाइट इन्फेक्शन विथ एंटीबॉडीज। ये जब हमारी बॉडी में इन्फेक्शन आता है, उससे पहले हम बोल रहे हैं ये भी जो हमारी जो लिम्फोसाइट्स होते हैं ये भी एक स्पेसिफिक ब्लड, अ, WBC होती है। स्पेसिफिक मतलब किसी चीज़ के ऊपर ही बनी हुई होती है। तो ये किसको किल करती है, वायरस को, वायरस के खिलाफ एंटीबॉडीज बनाती है हमारी बॉडी के अंदर। फिर है डायमीटर ऑफ लिम्फोसाइट 12 टू 13 माइक्रोमीटर, और डायमीटर की बात करें लिम्फोसाइट की तो 12 टू 13 माइक्रोमीटर का इसका डायमीटर होता है। इनमें तीन भाग होते हैं और जो लिम्फोसाइट होती है इसके भी तीन प्रकार होते हैं, क्या, बी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट और नेचुरल किलर सेल। अब हमें पता चलता है कि जो WBC को इम्यूनो क्यों कहा जाता है, तो उसके कारण बोलते हैं कि इसमें बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट भी आती है।
ये हमारा होता है लिम्फोसाइट। फिर जो इसका ही सेकेंड होता है वो होता है हमारा monocyte. It is the part of WBC and it the help clean to up to damage cell. Hindi में देखते हैं, यह WBC का एक हिस्सा है जो यह रक्त के कोशिकाओं को साफ करने में मदद करता है। मोनोसाइट क्या होता है? मोनोसाइट भी एक पार्ट होता है WBC का और इसका काम क्या रहता है तो जो जितने भी हमारी बॉडी में डैमेज सेल, मतलब कि जो फाइट करके डैमेज हो चुके हैं या डेड हो गई है, उनको हेल्प टू क्लीन, यानी कि हमारी बॉडी से क्लीन करने का काम करते हैं। Diameter of monocyte 16 to twelve, 22 micrometer, और इसके डायमीटर की बात करें तो 16 टू 22 इस माइक्रोमीटर इसका डायमीटर होता है। तो ये हमारे types of blood सेल यहाँ पे हो जाते हैं कि हमारे ब्लड सेल जो हमारे WBC में कितने टाइप के ब्लड सेल्स होते हैं और क्या उनके डिफरेंस होता है। अब जो हमारी नेक्स्ट चीज़ है वो होती है plasma protein, यानी कि हमारे ब्लड में plasma protein क्या होता है, जो अभी हमने उसमें देखा था, जो हमारे कंपोनेंट्स of Blood में हमने सबसे ऊपर देखा था कि plasma protein, plasma protein क्या होता है, कौन-कौन से इसमें प्रोटीन्स पाए जाते हैं। तो इसमें plasma protein के हम एक पहले छोटी सी डेफिनेशन देख लेते हैं। Blood protein also terminated is a plasma protein. Are protein present in the blood plasma. There is a survive many different function including transport of lipids, hormones, vitamins and minerals in activity as the function of immune system. Hindi में भी देख लेते हैं। रक्त प्रोटीन जिस plasma protein भी कहा जाता है, रक्त प्लाज्मा में मौजूद प्रोटीन होते हैं। इसमें प्रतिरक्षा प्रणाली गतिविधि का कामकाज में लिपिड, हार्मोन्स, विटामिन्स और खनिज जो में प्रवाहित सहित कई अलग-अलग कार्य करते हैं। अब जो ये बोलना चाह रहा है कि जो Blood protein होती है उसको हम सेकंड नेम से टर्मिनेटेड, मतलब दूसरे नाम से क्या बोलते हैं, तो वो बोलते हैं plasma protein. और इसके अंदर क्या-क्या प्रेजेंट होता है, तो नॉर्मल नहीं सॉरी, इसके अगर जो हम फंक्शन की बात करें तो इसका फंक्शन क्या आता है, इंक्लूडिंग ट्रांसपोर्ट, यानी कि ट्रांसपोर्ट करता है लिपिड्स को, हार्मोन्स को, विटामिन्स और मिनरल्स को, फंक्शन इन इम्यून सिस्टम, यानी ये टाई मतलब ये ट्रांसफ़र करता है लिपिड्स वगैरह को और इम्यूनिटी में ये फंक्शन करता है क्या हमारा plasma protein. इसके भी हम types देखें तो types of plasma protein, यानी कि plasma protein के भी कितने प्रकार होते हैं। तो फर्स्ट होता है हमारा albumin. Albumin is the most abundant protein which is the formed in the liver. Hindi में देखते हैं, एल्बुमिन सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला प्रोटीन है जो लीवर में बनता है। जहाँ पे हम देखें अबंडेंट मतलब होता है प्रचुर, अबंडेंट मतलब जहाँ पे भी आता है उसका मतलब हो जाता है ज़्यादा मात्रा में। तो जो हमारा plasma protein होता है वो भी, उसमें भी हमारे तीन होते हैं, तीन पार्ट्स होते हैं जिन्हें हम आगे देखते हैं। पर उनमें जो एल्बुमिन होता है, एल्बुमिन हमारे plasma protein में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला होता है। जैसे हमारे ब्लड सेल में डब्ल्यू बी RBC सबसे ज़्यादा पाई जाती है, उसी तरह जो एल्बुमिन होता है वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है।
सेकंड जो हमारा होता है globulin. Globulin it is divided into three parts, alpha globin, beta globin and gamma globulin. Globulin is called immunoglobulin. Hindi में देखते हैं, इसे तीन भागों में अल्फा ग्लोबिन, बीटा ग्लोबिन और गामा ग्लोबिन में बांटा गया है। ग्लोबुलिन को इम्यूनोग्लोबुलिन भी कहा जाता है। नाम से ही समझ में आ गया कि जो ग्लोबुलिन होता है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। और ग्लोबुलिन्स को क्या बोलते हैं, तो ग्लोबुलिन्स को नॉर्मल हम इम्यूनोग्लोबुलिन्स बोलते हैं। और इम्यूनोग्लोबुलिन्स क्या रहता है, जो हमारे वो वाई सेप्स को होते हैं उनको प्रोड्यूस करने का काम करते हैं। थर्ड होता है fibrinogens. It help clotting process of the blood. यह रक्त के थक्के जम-, जमाने में मदद करता है। क्या करता है, क्लोटिंग प्रोसेस करता है हमारे ब्लड में। क्या, फाइब्रिन। फाइब्रिन मतलब जो हम स-, देखते हैं ना वाइट कलर के फाइब्रिन्स होते हैं धागे जैसे, वो होते हैं हमारे फाइब्रिन्स। तो ये हमारा plasma protein होता है। अब जो हमारे सबसे लास्ट चीज़ जो बचती है वो होती है हमारे ब्लड की, कि फंक्शन of Blood, यानी कि रक्त के क्या कार्य, ब्लड के क्या-क्या फंक्शन होते हैं। तो हम वैसे तो ब्लड के बहुत सारे फंक्शन होते हैं, पर कि हम नॉर्मली कुछ, अ, स्पेसिफिक फंक्शन को देखते हैं। तो फंक्शन of Blood में सबसे पहले है transporting oxygen and nutrition to the lungs and tissues. सब फेफड़ों और ऊतकों में ऑक्सीजन और पोषक तत्वों को प्रवाहित करता है। सबसे पहले है ट्रांसपोर्टिंग ऑक्सीजन, यानी कि जब हमारी बॉडी में डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है उसको पूरी बॉडी में टिश्यूज तक ट्रांसफ़र करना और न्यूट्रिशंस को भी पहुंचाना, ये काम पहला करता है हमारा ब्लड। सेकंड है forming blood clot to prevent excessive blood loss. अस्तित्व रक्त हानि में रोकने के लिए थक्के जमाना बनाना। जो ब्लड का जो सेकंड फंक्शन होता है वो क्या करता है, फॉर्मेशन of Blood क्लॉट, यानी कि अगर हमें कहीं पे कट लग गए, वहाँ से हमें ब्लड निकाल रहा है, तो ब्लड का ही काम होता है कि वहाँ पे जल्दी से जाके ब्लड को क्लॉट कर दे, जिससे वो जो इंजरी हो वहाँ से ज़्यादा एक्सेसिव अमाउंट में ब्लीडिंग ना हो। थर्ड होता है carrying cell and antibodies that fight infection, संक्रमण से लड़ने वाली कोशिकाओं और एंटीबायोटिक को ले जाना। ये क्या करता है, केयरिंग सेल्स एंड एंटीबायोटिक, यानी कि जो हमारे इस सीधी सी बात है, कहने का मतलब है कि जो हमारी WBC होती है उसको अलग-अलग जगह पे लेके जाना और इन्फेक्शन से फाइट करने में ये मदद करता है। फिर है bringing waste product to kidneys and livers which filtrated and clean the up the blood. Hindi में देखते हैं, अपशिष्ट अपतों को गुर्दे और रक्तिक में ले जाने को जो रक्त को फिल्टर में साफ कराते हैं। इसका काम क्या होता है कि जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उनको किडनी और लीवर तक पहुंचाना। उनसे क्या होता है, जो किडनीज होती है वो हमारे ब्लड को फिल्टरेशन कर देती है और फिल्टरेशन करके फिर से हमारे ब्लड को, अ, हार्ट तक पहुंचा देती है। उस काम में भी हमारा जो ब्लड होता है वो काम करता है, क्योंकि हमारा जो ब्लड होता है उसमें से वेस्ट प्रोडक्ट किडनी बाहर निकालता है।
फिर जो लास्ट इसका जो फंक्शन है वो है रेगुलेटिंग बॉडी टेम्परेचर, शरीर के तापमान को नियंत्रित करना, यानी कि जो हमारे बॉडी का टेम्परेचर है उसको नियंत्रण करके रखना। वो कैसे होगा, क्योंकि हमारे जो बॉडीज में अगर जो सारी चीज़ें एक इक्वल मात्रा में है तो हमारी जो बॉडी का टेम्परेचर है वो मेंटेन होता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। हमने Blood से रिलेटेड आज हमने सारी चीज़ें देख ली। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और अगर आपको किसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनवानी हो तो हमें कमेंट करें। Thank you.